Toyota Yaris and PUBG Mobile co-presents Breaking Point High Altitude Warfare School, co-powered by Vivo V11 Pro, PolicyBazaar.com and LIC.
HAWS के ये फौजी अपनी सबसे मुश्किल चुनौती का सामना करने वाले हैं। ये है rock craft test. इनके पास करीब 40 सेकंड होंगे जिसमें इन्हें हर चुनौतीपूर्ण बेस पर चढ़ना है और हर बेस तभी पूरा माना जाएगा जब उनका काराबिनर चोटी को छू जाए।
आपको जल्दी से नीचे आना है और दोबारा क्लाइंबिंग शुरू कर देनी है और कैराबिनर को टच करना है, जंप कोई नहीं लेगा उधर, ठीक है।
बेस नंबर 26 मेरे लिए सबसे ज़्यादा चैलेंजिंग था क्योंकि उसमें पूरी जान लगा देनी पड़ती है और टेस्ट में सबसे पहले हमें इसी बेस पर चढ़ना था।
इंस्ट्रक्टर्स ने एक डेमो दिया और बस इसके बाद टेस्ट शुरू।
बेस 26 के लिए पावर चाहिए होती है और वो पावर आपके हाथों में होनी चाहिए।
शुरुआत में जब इंस्ट्रक्टर हमें एडवांस्ड बेस में ले गए तो मैंने बेस नंबर 26 पर चढ़ने की कोशिश की। वहां चढ़ना बहुत मुश्किल था और चढ़ते वक्त मैं शायद 2 बार गिर गया था। बेस नंबर 26 पर हमें करना यह है कि एक ट्रायंगुलर रिज लाइन है, वहां तक हमें पहुंचना है। हमें उस ट्रायंगुलर रिज लाइन पर लटकना है और खुद को ऊपर खींचना है। और वहां चढ़ना इतना मुश्किल है कि आपको कोई सपोर्ट ही नहीं मिलता। बिना प्रैक्टिस के आप यहां पर चढ़ नहीं पाएंगे क्योंकि ये चट्टान इतनी खड़ी है कि चढ़ते वक्त आप बार बार फिसलते हैं, कभी दाईं तरफ तो कभी बाईं तरफ। तो चढ़ते वक्त आपको बैलेंस का बहुत ध्यान रखना पड़ता है क्योंकि अगर आपने एक भी गलती की तो आप किसी भी तरफ फिसल सकते हैं और अगर आप एक बार भी फिसले तो आप बुरी तरह से चट्टानों से टकरा सकते हैं और चोट लग सकती है। यहां खतरा ही खतरा है।
मैं काफ़ी डरा हुआ था इस बार चढ़ते वक्त मेरा कंधा फिर से डिसलोकेट ना हो जाए, इसलिए मैंने चढ़ते वक्त अपने लेफ्ट हैंड पर ज़्यादा प्रेशर डाला, ना कि राइट हैंड पर, क्योंकि उसमें चोट लगी थी।
यहां असहनीय दर्द सहकर भी आगे बढ़ना होगा, क्योंकि लड़ाई में ये विशाल चट्टानें दुश्मन के इलाके तक पहुंचने में पहली बाधा होती हैं। असली लड़ाई तो वहां लड़नी होती है। कंधा खिसक जाने से इस योद्धा की चुनौती बढ़ गई है। ये बेस वैसे भी आसान नहीं है।
आराम से चढ़, कोई जल्दबाजी मत करो। चलो शाबाश,
Sir, chest number 17, noon team, sub team Annapurna ready to man sir. Sir.
मैं 26 पे पहले भी क्लाइंब कर चुका था और उस वक्त मेरी उंगली में चोट भी आ गई थी। जब मैंने क्लाइंबिंग शुरू की तो चोट पे बंधी पट्टी खुलने लगी। उस वजह से मुझे ऐसे ही चढ़ना पड़ा। इसके बाद मेरे हाथ में दर्द बढ़ता ही चला गया और चोट पहले से ज़्यादा गहरी हो गई।
हड़बड़ाहट मत करो, आराम से चढ़ो।
दर्द इतना ज़्यादा बढ़ गया था कि मेरे लिए ऊपर चढ़ना बहुत मुश्किल हो रहा था। शायद वो दिन मेरे लिए बहुत ही बुरा था।